एक शखस ऐसा है कि रुकु के लिए जुका तो इशारमें जितना हो सका जुका बटे बैटे लेकिन सजदा करने के लिए जुका नहीं वो क्या क्या किया वो किया यह के नीचे से तक्या उठाया और यह लगा दे रहा संजम है रहा है या ये जो है नीचे कोई सामान है धोड़ा साइसे जुका उठा कर के ये लगा दिया ऐसा काम नहीं चलेगा और अगर वो मसलख़न इतना जुका और ये ऐसा लगा दिया ठीक है हाला के उस से ज़ादा जुक सकता था और उसने नीचे से एक तख्ता उठाया तक्या उठाया या कोई किताब जैसे मैं उठा उठा करके ये सर में लगाया और समझता है कि मेरा सजदा हुआ, सजदा नहीं हुआ जब सजदा नहीं हुआ, नमाज उसकी नहीं होगी खुब अची तरह मसला समझ लो सुन में आया अच्छा वो लोग जो कुर्सी में नमाज पढ़ते हैं यहाजी साहब खाजी साहब अपने आपको नमाजी समझते हैं आएंगे गाड़ी में बैट करके मोटर साइकल चला करके आएंगे साइकल चला करके आएंगे और मस्जीद में आने के बाद हाजी साब का रोप और हाजी साब का दबदबा अरे मौसिन साब ये पंखा क्यों बन है मालू मैंने मैं यहां बैठता हूँ यहां पंखा चलना चाहिए बिचारा मौसिन साब कहीं सा आएगा पंखा का बटन दबाएगा वो हाजी साब जिस कोने में कुर्सी पर बैटेंगे वहाँ पर पंखा चलना चाहिए चलो भाई ठीक है अब जो हाजी साब कुर्सी में बैटके नमास बढ़ रहे हैं वो अल्ला का बंदा जुक सकता है लेकिन अपने लिए कुर्सी कैसी बनवाया है इस तरह का कुर्सी बनाया कि उसी कुर्सी में सजदा करने के लिए उपर तखता भी सेट है यानि रुकूब में तो जुका ऐसे जब सजदा करने का नमबर आया तो वो जो तखता सेट करके रखा टेबल की तरह बस टेबल पर ऐसे हाथ रखा और ये सजदा कर रहा और समझ रहा कि मेरी नमाज हो रही, नमाज नहीं हुई, शमझ आया कि नहीं आया, जैसे इसकूल के छोटे-छोटे बच्चों के लिए, वो टेबल नहीं बनाया जाता है, और उसी में अटेज रहता है, उसी में लगा हुआ रहता है, किताब रखने के लिए, वो तोड़ा ऊ ताकि बिल्कुल सामने किताब नजर आ जाए तो इस तरह की कुर्सियां भी बनी हुई बाज मसाजिद में कि आप सजदा जो करेगा तो सजदा के लिए जुकेगा नहीं बलके सजदा के लिए अपनी पेशानी को उस तखते पर उस टेबल पर रखेगा हाला कि उससे ज्यादा वो जुक सकता था अगर वो टेबल जैसा तखता रखावा नहीं होता बना हुआ नहीं होता तो वो और ज्यादा जुक सकता था अगर ये सूरत हाल है उसकी नमाज नहीं हुई क्यों नमाज नहीं हुई इसलिए कि सजदा ही नहीं हुई जब सजदा नहीं हुई जब सजदा करे